स्वागत है आप सभी का आप देख रहे हैं बूगल पॉलिवुड सुशान सिंग राजपूत को इस दुनिया से गए आज एक महीना हो गया है उनके दोस्त परिवार विप्रशंसकों के द्वारा उनको सोशल मीडिया पर खुब याद किया जा रहा है बता दिंकि दिल बिचा के कास्टिंग डारेक्टर मुकेश शाबडा भी सुशान सिंग राजपूत को बेहत याद कर रहे हैं और उन्हें याद करते हुए भावख हो रहे हैं मुकेश शाबडा ने अपने इंस्टेग्राम अकाउंट से कुछ सवीरें साजी की और लिखा आज एक महीना हो गया है अब तो कभी भी फोन नहीं आएगा तेरा मुकेश के इस पोस्ट पर कई पॉलिवूड और बॉलिवूड सितारों ने कॉमेंट किये प्रशंसक के कॉमेंट्स कर रहे हैं और उन्हें शर्धांजली भी अर्पित कर रहे हैं आपको बता दे कि एक प्रशंसक ने कहा सर तुम जैसा ना कोई था ना कोई होगा दिल बेचारा फिलम कई रेकॉर्ड्स थोड़ेगी काश तुम होते इस रेकॉर्ड को देखने के लिए आपको बता दे कि कई लोग अपने अपने तरीके से अपनी अपनी भावनाएं सोशल मीडिया पर शेयर कर रहे हैं लोगों के द्वा आदे कि सुशान्त की आने वाली फिलम दिल बेचारा जल्द ही रिलीज होने वाली है इस फिलम के ट्रेलर ने हॉलिवुड फिलम के रेकॉर्ड को भी तोड़ दिया था तबी तो लोगों के द्वारा ये उमीदे लगाई जा रही हैं कि ये फिलम सूपर डूपर हिट होग लेकिन अंकिता ने सोशल मीडिया पर पोस्ट शेयर किया है वे अंकिता ने लिखा भगवान का बच्चा तो उसके बाद लोगों ने इमोशनल कॉमेंट्स करने शुरू कर दिये वैसी के तुरंत बात देखा गया कि रेहा चकरवर्ती ने भी अपने सोशल मीडिया आकाउं आपको बता दे कि अब लोगों के द्वारा ये सवाल पूछा जा रहा है कि एक तरफ रेहा चकरवर्ती से पुलिस के द्वारा करीब 9 घंटे की इतनी लंबी पूछ ताच की गई थी तो दूसरी तरफ रेहा चकरवर्ती की मुकेश भट के साथ इतनी सारी फोटोज वाइर दे रही है कि ऐसे क्या कारण रहे हैं जो रेहा से इतनी बड़ी पूछ ताच की गई और उसके बाद आज एक महीने बाद रेहा क्यों अपने सोचल मीडिया अकाउंट से सुशान की फोटोज शेयर करें इसी तरह कि कई सवाल हैं जिनका जवाब जानना भी बाकी है इस